सर्च 24 इंडिया न्यू चैनल में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत हैं मित्रों इस समय हमारी टीम अजुद्ध्या दिले के पूरा विकास खंड के मोधरा गाउं में मौजूद है जहां तक आप लोग देख पा रहे होंगे यह है मनोज गुमार यादों का घर जहां इ इनकी इनके 22 को प्रसोव हुआ है और एक ऐसे अजूबे बच्चे ने यहां पर जन्म दिया है जिसे देखने के लिए पूरे गांवालों की भीड यहां यह के करके जमा हो रही है इसे जुरवा बच्चे या चार पैर वाले बच्चे या छा पैर वाले बच्चे तो अक्सर देखे वाशने जा सकते हैं लेकिन आठ पैर वाले बच्चे बहुत ही कम देखने वा सुनने को मिलते हैं, यहाँ पर देखिए मनुज गुमारी यादों की भाइस ने आठ पैर वाले बच्चे को जर्म दिया है, देखें जहां तक आप लोग देख पा रहे हुए, देखें जहां दिकाईए भाई, देखें इस बच्चे के आठ आठ पैर है, लेकिन संजोग कहें या खुदा की दिन कि ये बच्चा आठ आठ पैर होने के बाद भी ना तो खड़ा हो सकता है, ना खुद अपने पैरों के बल पे ये चल सकता है, इसको अलक से दूद पिलाया जा रहा है, ये बच्चा अभी बेते रात तीन बज़े पस्टिकिसक डाक्टर राम की सोर यादो, जो कि इस एरिया में काफी फ़ाफेमस है, इनके देख रेख में अठख परियास के बाद, क्योंकि ये बच्चा बहुत बड़ा था, और परस इस बच्चे को का परसो कराया, आज ये बच्चा एकदम सौस्त है, चल फिर तो नहीं सकता, लेकिन इसको कई बार दूद भी पिलाया गया, जिससे लगता ये है, कि ये बच्चा चल फिर तो नहीं पाएगा, लेकिन अगर इसको खिलाया पिलाया गया, तो ये बच्चा ज जोड़ जी से बात कराते हैं और जानते हैं इस बच्चे के बारे में क्या बज्ञानिक कारण है कि कोई जय भी कारण है यह बच्चा इस बच्चे को आठाट पैर कैसे हुआ हाँ डाट साफ साज 24 इंडिया न्यू चैनल में आपका बहुत दोस्वागत है तो डाट साफ बार तो इसका क्या कारण है बैग्यानी कारण है जैवी कारण है आंवार्सिक कारण है क्या कारण है कि इस बच्ची के आाठाट फैर है विश्ञाल जान का रही है कि जो जीन्स का फ़रक होता है इसने कुछ गुनसूत्र जो जो असलान हो गए उससे बच्चा जो है विकत रूब ले लिया है और कुछ जो है मिंदल ची कमी या अधिकता से भी बच्चे जो है कई पैर्ट हो जाते हैं यह विजा है वज़ा है विकत पैदा हुआ है कर्या है तो इसका मतलब इसको जोड़वा होना चाहिए था लेडिया है। तो इतना बड़ा बच्चा जो आप देख रहे हैं पैर को छोड़ दीजे कहीं आपने प्रसो कराया है इतना बड़ा बच्चा तो नहीं हुआ ना जीवित रहा इसके पहले जो है कम लोग निकार आये थे वह तो बहुत चोटा अगायम था कच्वा का अगार था उसके भी इसके पैर भी काफी बड़े-बड़े हैं सरी भी काफी जो है बड़ा है देखिए एक बाप फिर हम आपको दिखा रहे हैं दिखाए विया देखिए इस बच्चे के आठ आठ पैर है चल फिर तो नहीं सकता लेकिन ये बच्चा दूज पी रहा है और भगवान ने चाहा त ये बच्चा काफी दिनों तक जीवित भी रहेगा इस बच्चे का प्रसो कराने में डाक्टर साहब का बहुत ही बड़ा योगदान है अगर आप से संपर करना चाहते हैं अजो अध्या जिले के जो हमारे अजो अध्या जिले के दर्सक देख रहे हैं बाहर तो नहीं जा प है नुन्याने पहिंतिस सताओन उनहत्तर चेंटिस देखे डाक्ट साहब ने अपना नंबर बता दिया अगर इस बच्चे के बारे में कोई जानकारी भी करना हो तो आप इस नंबर पे डाक्टर साहब से संपर कर सकते हैं बस आज यही तक सच 24 इंडिया के लिए ESP पांडे पेकी रिपोर